मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, दो चीजें ध्यान रखनी है। पहली, जिसे हम कंसिस्टेंसी कहते हैं। देखिए, किसी भी बच्चे को किसी भी क्षेत्र में कामयाब होना है तो एक चीज बेहद जरूरी है जिसे हम कहते हैं कंसिस्टेंसी। क्योंकि अगर आपके पास कंसिस्टेंसी नहीं होगी तो फिर आप किसी भी चीज में कामयाब नहीं होंगे, चाहे वो खेल हो, चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे सामाजिक सेवा हो, कोई भी क्षेत्र आप लगा लीजिए, या मेरा ही काम है जैसा पढ़ाने का। और दूसरा काम है मेरे प्यारे बच्चों, मैं पढ़ाई से रिलेटेड बता रहा हूं, पढ़ने का स्मार्ट तरीका। देखिए, जब तक आप स्मार्ट अप्रोच नहीं पकड़ेंगे तब तक भी कामयाबी नहीं मिलेगी। मेरे प्यारे बच्चों, अब वो जमाना नहीं रहा जहां पर हम पुराने तरीकों से बहुत मेहनत करते रहे, बहुत मेहनत करते रहे, बहुत मेहनत करते रहे और फिर कामयाबी मिले नहीं। अगर आप सच मायने में एसएससी की बात करें, मैं अभी थोड़ी देर के लिए आपके साथ एसएससी पे ही डिस्कस कर रहा हूं, तो मेरे प्यारे बच्चों लगभग 20 लाख बच्चा फॉर्म भरता है एसएससी का, लगभग 20 लाख बच्चा फॉर्म भरता है। आप जानते हैं ssc cgl में 17,700 वैकेंसी, और इससे बढ़ भी सकती है वैकेंसी, इसमें कोई दो राय नहीं। इतनी वैकेंसी आज के टाइम में, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी संख्या है। मेन लड़ाई समझिए मेरे प्यारे बच्चों, जो ये 20 लाख बच्चा है ना, इसको देख के ना डरना है ना घबराना, क्योंकि कुछ भी नहीं है। अगर इसमें से सही मायने में छटनी करेंगे ना, तो मुझे जो अंदाजा लगता है वो ये है कि 50 से 60 हजार बच्चा ऐसा है जो एक्चुअल में सीरियस है, और आपकी जो लड़ाई होनी है वो इस 50 से 60 हजार में ही होनी है मेरे प्यारे बच्चों। अगर थोड़ा सा दिमाग लगा के मेरी बात को सुनेंगे और समझने की कोशिश करेंगे तो इन दोनों शब्दों का अर्थ आप समझ पाएंगे कि मेरे प्यारे बच्चों 50 से 60 हजार बच्चे ही हैं जो सिलेक्शन की दौड़ में हैं, और आपको वैकेंसी 17,700 वैकेंसी है, और इस 50 से 60 हजार वैकेंसी में मतलब बच्चे, यही बच्चे मेरे प्यारे बच्चों cgl के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, यही बच्चे chsl के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, और इसमें से बहुत कम परसेंटेज cpo के लिए भी तैयार हो रहा है। सारे बच्चे mts का भी फॉर्म अप्लाई करते हैं, इनमें से बहुत सारे समझदार बच्चे cds का भी फॉर्म अप्लाई करते हैं और स्टेट का भी फॉर्म अप्लाई करते हैं। कुल मिला के क्रीम की अगर मैं बात करूं तो ये 50 से 60 हजार ही बच्चा है जिसमें आपको दौड़ लगानी है और इनमें भागना है। इसलिए पहली चीज तो ये कि हमारा युद्ध क्षेत्र इससे डिसाइड नहीं हो रहा है, हमारा युद्ध क्षेत्र जो है वो इससे डिसाइड हो रहा है। और ऑलमोस्ट अगर मैं इन सबकी वैकेंसी काउंट कर लूं और 2024 में एक मोटा मोटी बात कर लूं तो मैं आपको एक सिंपल सिंपल ये तो कह ही सकता हूं कि इधर उधर की सारी वैकेंसी मिला के लगभग 30,000 वैकेंसी इस साल है।
और 2024 में आपको 60,000 बच्चों के साथ वन टू वन फाइट करनी होगी और लड़ना होगा। मैं ये 60,000 बच्चे वो काउंट कर रहा हूं, 50 से 60,000 बच्चे जिन्होंने एक्चुअल में सीरियसली मेहनत कर रहे हैं और जिनके अंदर दोनों चीजें, कंसिस्टेंसी भी है और स्मार्ट अप्रोच से भी काम कर रहे हैं। मेरे भाई, लाखों ऐसे बच्चे हैं जो कोचिंग ले रहे हैं, लाखों ऐसे बच्चे हैं जो कोचिंग ले चुके हैं और लाखों ऐसे बच्चे होंगे जो आगे कोचिंग लेंगे। लाखों शायद ऐसे भी बच्चे हों जो पिछले 4-5 साल से तैयारी कर रहे होंगे। मेरी बात समझ रहे हैं? लाखों ऐसे बच्चे होंगे जो मिसगाइडेड मिसाइल बन चुके हैं, मतलब वो गलत डायरेक्शन में चल रहे हैं और उनके लिए सिलेक्शन निकालना अपने आप में एक बहुत भारी काम हो जाएगा। मैंने ये जो दो शब्द लिखे हैं कि कंसिस्टेंसी और स्मार्ट अप्रोच, इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि सिलेक्शन लेने वाले के लिए ये दो क्राइटेरिया फुलफिल करने ही होंगे और इन दोनों क्राइटेरिया के आधार पर ही आपका सिलेक्शन होना है मेरे प्यारे बच्चों। तो कुल मिला के आप ये कह लीजिए कि हर दो में से एक बच्चा सरकारी नौकरी इस साल ले जाएगा इन 50 से 60 हजार बच्चों में। तो शायद मैं इन बातों के थ्रू आपको यह समझा पाया हूंगा कि मैं इन दो शब्द जो मैंने लिखे हैं इसका अर्थ क्या है लिखने के पीछे और मेरा उद्देश्य क्या है इनके लिखने के पीछे। अब मैं फिर इन दोनों शब्दों पे बात करूंगा। देखिए मेरे बच्चे, अगर आप ये बात समझ गए हैं तो अब आते हैं स्मार्ट अप्रोच पे। मेरे प्यारे बच्चों, स्मार्ट अप्रोच है क्या? सबसे पहले चीज तो यह है स्मार्ट अप्रोच में कि आप कोई भी डिसीजन लेंगे, कोई भी निर्णय लेंगे तो बहुत सोच समझ के लेंगे, लेकिन बहुत लंबे समय तक आप ऐसा सोचने की काबिलियत मत रखिए कि हम बहुत लंबे समय तक सोचते ही रहें कि डिसीजन क्या लेना है। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो भी आप गलत हैं। आपको राइट डिसीजन लेना होगा और फिर उस डिसीजन पर आंख बंद करके काम करना होगा, फिर उस डिसीजन पर आंख बंद करके काम करना होगा, फिर आपको इधर उधर कुछ भी नहीं सोचना। अगर मेरे प्यारे बच्चों आप पहली बार मैथ पढ़ रहे हैं, आराम से पढ़ रहे हैं, आपके पास थोड़ा समय है 4-5 महीने का, तो मेरे प्यारे बच्चों आपके लिए सबसे बेहतरीन तरीका है कि लाइव बैच ले, जो इस समय आप लाइव ले रहे हैं। और ये सेशन मेरा यूट्यूब पे भी लाइव है और मेरे, अ, Careerwill ऐप पर भी लाइव है। मेरे प्यारे बच्चों मेरी बात समझ रहे हो। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि हमें 2 ही महीने में चमत्कार करना है और 2 ही महीने में मेरे प्यारे बच्चों आग लगानी है दुनिया में, तो उसके लिए मैं आपको ये सलाह दूंगा कि आप वीओडी बैच परचेज करें। इसका मतलब होता है पूरी वीडियो एक साथ आपको प्रोवाइड करा दी पूरे मैथ की, उसे आप चाहें तो 1 महीने में खत्म करें, 2 महीने में खत्म करें, 3 महीने में खत्म करें, ये आपकी मर्जी कि आप कितने टाइम लेके उस बैच को खत्म करना चाह रहे हैं। इसके अंदर पूरा कंप्लीट आपको अरिथमेटिक भी मिलेगा और एडवांस भी मिलेगा मेरे प्यारे बच्चों।
और जो मैं आपको लाइव क्लासेस पढ़ा रहा हूं, इन्हीं लाइव क्लासेस में को ही हमने यहां पे रिकॉर्ड करके डाला हुआ है वीओडी फॉर्मेट में। इसकी जो फीस है मेरे प्यारे बच्चों, वो मेरे बैच की फीस है नौ सौ निन्यानवे रुपए, जिसमें आपको कंप्लीट अर्थमेटिक और एडवांस मिलेगा। मेरे दोस्तों, आप चाहें तो यहाँ पे अरिथमेटिक का अलग परचेज कर सकते हैं और एडवांस का अलग परचेज कर सकते हैं, लेकिन मैं सलाह दूंगा आप कंप्लीट वीओडी परचेज करिए और अपना काम को खत्म करिए। पहली चीज ये कि मेरे प्यारे बच्चों, आप जो डिसीजन लें उस डिसीजन पे आप कांस्टेंट रहें, फिक्स रहें, उस डिसीजन को फिर बदलना नहीं है और मन करके मेहनत करके आगे बढ़ना। मेरे प्यारे बच्चों, जो मेरा लाइव बैच है इसकी फीस ग्यारह सौ निन्यानवे रुपए है। अब आते हैं हम अगले पड़ाव पर। ये सर हमने इन दोनों में एक डिसाइड करना है कि हमें लाइव जाना है या हमें वीओडी जाना। अगर आपके पास समय कम है आप वीओडी जरूर जाइए, अगर आपके पास थोड़ा समय है चार पांच महीने का तो आप लाइव में जाइए। मेरे बच्चे, अगर आप लाइव बैच पढ़ते हैं तो पूरा बैच अच्छे तरीके से समझ के खत्म करने में हमें कुल मिला के पांच से छह महीने का समय लगने वाला है। अब आते हैं अगली चीज पे। डिसीजन हमने ले लिया सर, और लेट से हमने कोई इनमें से एक डिसीजन ले लिया। अब दूसरा काम क्या करें? अब दूसरी हमने रणनीति बनानी है, रणनीति बनानी है कि हमें पढ़ाई करनी कैसे। एक बार जिस रणनीति पे आप काम करेंगे उसको छोड़ना नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। रणनीति क्या बनानी है? अगर मैं आपकी जगह स्टूडेंट हूं तो मैं आपको सलाह दूंगा कि जैसे आप लाइव बैच पढ़ रहे हैं तो मेरे प्यारे बच्चों, आपने एक नियम बनाना है अपने जीवन में, और वो नियम ये बनाना है कि मुझे रोज का काम रोज करना है, रोज का काम रोज करना है। यानी अगर मेरे को आज की क्लास में कॉन्सेप्ट तीन बताएं, तीन कॉन्सेप्ट बताए और उन पे मैंने आपको सवाल कराए, तो चाहे कुछ हो जाए, आग लगे, बरसात हो, जो मर्जी हो, लेकिन आपको वो तीनों कॉन्सेप्ट खत्म करने हैं। किसी भी हाल पे, एट एनी how आपको खत्म करना है। आपने ये डिसाइड करना है कि मेरा टारगेट अगले पांच से छह महीने हैं, तो मैं इन पांच से छह महीने में किसी भी रूप में कोई छुट्टी नहीं लूंगा। देखिए, आप जानते हैं आपकी लड़ाई पचास से साठ हजार बच्चों में है, और ये पचास से साठ हजार बच्चे वो हैं जो अपने आप में बहुत बोल्ड हैं, बहुत सॉलिड हैं। ये वो बच्चे हैं जो किसी भी हालत में इतनी सी भी कमी नहीं छोड़ेंगे अपनी तैयारी में। और अगर आप इस ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि पांच से छह महीना ना तो मेरे लिए कोई शादी होनी चाहिए, इमरजेंसी छोड़ के, या खुद कोई खास परिवार की हो तो छोड़ के उसको अपनी। दूसरा, मेरे को घर बार का भी बहुत ज्यादा लालच नहीं पकड़ना है, जाना आना या इधर उधर का। तीसरा, मैंने कम खाना है, ज्यादा पीना है।
चौथा, चौथी चीज बहुत जरूरी है और वो ये कि मैंने प्रॉपर अपनी आठ घंटे की नींद लेनी ही लेनी है। और पांचवा ये कि मैंने दिन में एटलीस्ट एक घंटा अपने शरीर के साथ व्यायाम में, भाग दौड़ में बिताना ही बिताना है। ये पांचों चीजें आपको बहुत सॉलिड रूप से पकड़नी है और इसको मिस नहीं करना है किसी भी हालत में। आपको ये डिसाइड करना है कि भैया मैंने पांच से छह महीने मेरे जीवन के हैं, मैं यहां जितना कष्ट उठाऊंगा उतना ही मैं आने वाले पूरे जीवन में अपने जीवन को सुखद कर दूंगा और अपनी आने वाली पीढ़ी का भी एक रंग रूप सुधार दूंगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, कुछ भी हो जाए मुझे रोज का काम रोज करना है। आज अगर बीस सवाल हुए हैं तो इन बीसों सवाल में कतई जरूरी नहीं है कि सर ने जो बीस सवाल कराए वो मुझे लाइव क्लास में बीस के बीस समझ आए हों। मैं इतनी बड़ी मेरी औकात ही नहीं कि मैं इतना अच्छा आपको पढ़ाता हूं। लेकिन यह दावा है कि इन बीस सवालों में या जितने भी सवाल है उसमें हो सकता है आपको दस परसेंट चीजें समझ में आई हो, आपको पचास परसेंट चीजें समझ में आई हो, आपको सत्तर परसेंट चीजें समझ में आई हो, लेकिन आपने अगले टाइम पे ये कोशिश करनी है कि मैं अभी लाइव क्लास के बाद घर पे बैठ के इन पे इतनी मेहनत करूंगा कि इनको बढ़ाऊंगा, जो चीज मुझे समझ नहीं आई वो सीखने की कोशिश करूंगा और उसको आगे बढ़ाने की कोशिश करूंगा। मेरे प्यारे बच्चों, आपने देखा होगा लाखों सिलेक्शन इस समय होने लग रहे हैं भारत में अलग अलग पोस्टों पर। हर एक बच्चा राकेश यादव से पढ़ के यही आपको बात कह रहा है कि सर ऑनलाइन में दिक्कतें आती थी, खुद बैठते थे, समझते थे, कोशिश करते थे, उनको सोल्व करते थे। बहुत बार ऐसा भी होता था कि कोई सवाल समझ नहीं आया तो परेशान होते थे, माइंड को उस चीज के लिए तैयार करते थे और फिर मेरे प्यारे बच्चों इसी मेहनत को कंटिन्यू करते रहे और उसके बाद जब उनके सिलेक्शन हुए तो एक साथ बहुत सारी पोस्टों पे सिलेक्शन हुए। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपको ये डिसाइड करना है कि कुछ भी हो जाए मुझे रोज का काम रोज करना है। अगर लाइव पढ़ते तो मेरे कम पल्ले पड़ा तो एट एनी how मुझे उसे तैयार करना है। तीसरी चीज ये कि मेरे प्यारे बच्चों, दूसरी चीज रणनीति में ये कि मेरे दिमाग में ये विचार किसी भी हालत में नहीं आना चाहिए कि यार ये चैप्टर मेरा कब खत्म होगा, सर को पढ़ाते तो प्रॉफिट एंड लॉस को आठ क्लासें हो गई, छह क्लासें होगी, मेरे पल्ले नहीं पड़ रहा यार ये चैप्टर कब खत्म होगा, अगला चैप्टर मैं कब शुरू करूंगा। जिस दिन आपके दिमाग में चीजें आनी शुरू हो गई उसका डायरेक्ट मतलब ये है कि आप अपने उद्देश्य से, अपने रास्ते से भटक गए और सच मायने में आप उस पचास से साठ हजार वाली भीड़ में नहीं, आप बीस लाख वाली भीड़ में घुस गए। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? इन शब्दों का आपको बहुत ध्यान से, सुंदरता से अपने अंदर ही हल निकालना है। आपको यह भी समझना है कि सोशल मीडिया आपको हर वक्त मोटिवेट नहीं कर सकता, क्योंकि सोशल मीडिया पे जितनी भी मोटिवेशन फेंकी जाती है उसका प्रैक्टिकल सेंस है ही नहीं। लोग उस चीज को वीडियो शूट करते हैं जिसको वो खुद को वो खुद जीवन में कभी फॉलो नहीं करते। तो इस बात को ध्यान रखिए कि जो अपने ऊपर विश्वास करेगा ना, वही इस जंग को जीत पाएगा। दूसरे के रीलों के भरोसे पे बैठा है वो नहीं जीत पाएगा। तीसरी चीज मेरे प्यारे बच्चों आपको जो रखनी है वो ये कि जितनी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उन पे या तो आउट हो जाइए या उनको कंट्रोल कर दीजिए।